A very good morning, dear students. Students, today I am explaining the picture composition. Okay, so students, what is a picture composition? क्या होता है पिक्चर कंपोजिशन? क्या करना होता है आपको पिक्चर कंपोजिशन में? So here a picture is given to you. Okay, एक यहाँ पे आपको एक पिक्चर दी जाएगी and you have to describe this picture. आपको उस पिक्चर को डिस्क्राइब करना है कि उस पिक्चर में क्या है और उस पिक्चर के बारे में आपको लिखना है। Okay, so here the picture is given to you, that is bus driver. यहाँ पे आपको एक बस है, बस में ड्राइवर है, उसकी पिक्चर आपको दी गई है and you have to describe this picture. Okay, let's start. Ahmed has recently found a job as a bus driver in Middlesbrough. Ahmed एक BUS DRIVER है। Ahmed is the name of the bus driver. Okay, Ahmed एक BUS DRIVER है जिसको अभी रिसेंटली में ही एक जॉब मिली है जो मिडल्सबो इंग्लैंड, इंग्लैंड के एक शहर है मिडल्सबो, वहाँ पर उसको जॉब मिली है। He works the morning shift from 5:30 to 1:30. वो मॉर्निंग शिफ्ट में काम करता है जो उसकी शिफ्ट स्टार्ट होती है 5:30 टू 1:30 तक। ओके, मॉर्निंग में उसकी स्टार्ट होती है 5:30 से और वो कब तक रहती है उसकी 1:30 in the noon. And sometimes he has the evening shift finishing around 8 PM. और कभी-कभी वह इवनिंग शिफ्ट में भी काम करता है जो उसकी फिनिश होती है, ख़त्म होती है रात के 8 बजे। His bus number is number 9 to Whitby. उसकी जो बस का नंबर है वो है number 9। Okay, his bus number is number 9 which runs east and west along Brough Road. It वो कहाँ रन करती है? Brough Road. Brough Road is the name of the road. Brough Road पर and east and west, Brough Road पर भी जाती है और ईस्ट और वेस्ट में भी वो रन करती है। His route is busy. जिस रूट पर उसकी वो बस चलती है, कि अहमद की बस चलती है, वो रूट बहुत ही बिजी है, लेकिन but it is in a nice part of town. लेकिन वो एरिया, वो पार्ट टाउन का बहुत ही अच्छा पार्ट है। Ahmed likes his job with much, very much. Ahmed अपनी इस जॉब को बहुत ही पसंद करता है। Because, क्यों पसंद करता है? Because he meets lots of people, क्योंकि वह उस बस में जब चलाता है, बस को ड्राइव करता है, वहाँ पर वो अलग-अलग तरह के बहुत से लोगों से वो वहाँ पर मिल पाता है। He works 3 hours on Saturdays. वो सैटरडे को 3 घंटे, 3 आवर्स सैटरडे को काम करता है and has a day off on Sunday, और संडे को उसका ऑफ रहता है।
He usually spends Sunday with his family. Normally वो संडे को अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करता है and plays golf with his friends और अपने फ्रेंड्स के साथ गोल्फ खेलता है। Golf is the name of a game. Next year Ahmed will be sixty two. Next year Ahmed sixty two, it means Ahmed sixty two years के हो जाएंगे and he is thinking of retiring और वो रिटायर होने की सोच रहे हैं। His wife wants him to work a little longer, लेकिन उनकी वाइफ चाहती है कि वो थोड़ा सा और काम करें। It means अभी रिटायर ना हो, वो और काम करें थोड़ा सा। Because they still owe money, वो, वो क्यों चाहती हैं ऐसा? They still owe money for the car they bought, ताकि वो थोड़ा सा और पैसा कमाएं और उससे अपनी नई कार खरीद सकें। Ahmed has worked hard for the past forty years. Ahmed अपने पिछले चालीस सालों में बहुत ही मेहनत से काम करता आया है। And he wants to retire as soon as possible. उसने अभी तक फोर्टी ईयर्स उसने बहुत ही हार्ड वर्क किया है और अब वो जितनी जल्दी हो सके रिटायर होना चाहता है। He is not worried about money. उसको मनी की फ़िक्र नहीं है, वो मनी की चिंता नहीं करता, वो पैसे की चिंता नहीं करता है। Because one day he hopes to win the lottery. It means वो उसको भरोसा है, because one day he hopes, उसको ये उम्मीद है कि एक दिन वो कोई लॉटरी ज़रूर जीतेगा। Okay students, so students I hope you understood very clearly. Do this passage in your notebook. Okay, good day and goodbye.